हेलो माय फ्रेंड्स, आपका मेरे youtube चैनल पर स्वागत है। घर पर बहुत आसानी से मार्केट जैसी डोडा बर्फ़ी कैसे बनाएं, ये आज मैं आपको बताने वाली हूँ। बिल्कुल मार्केट जैसी डोडा बर्फ़ी बनाने के लिए आपको बहुत कम चीज़ों का यूज़ करना होगा। तो चलिए डोडा बर्फ़ी बनाना शुरू करते हैं। डोडा बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी दलिया लिया है और एक ही कटोरी मैंने यहाँ पर घी लिया है और यहाँ पर मैंने डेढ़ Litre दूध लिया है। सबसे पहले एक कढ़ाई लेकर उसमें मैं दलिए को अच्छे से भूनूंगी। दलिए को भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसी से हमारी डोडा बर्फ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनेगी। सबसे पहले हमें इसे भूनना होगा अच्छे से। दलिए को भूनने में पाँच से दस मिनट भी लग सकते हैं और अब दलिया भुनकर तैयार है। काफ़ी अच्छी खुशबू आने लगी है। अब मैं इसे निकाल कर अलग रख लेती हूँ और इसी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ दूध। दूध को हमें थोड़ा सा बचा लेना होगा, वो मैं बाद में आपको बताऊंगी हमें किस चीज़ के लिए इसे बचाना है। और दूध को हम यहाँ पर बॉईल करेंगे। आपको इसे बीच-बीच में चलाते भी रहना होगा ताकि दूध निकल ना जाए। और बॉईल आने के बाद मैं इस भुने हुए दलिए को इसके अंदर डाल देती हूँ। ज़रूरत पड़ने पर हमें इसे अच्छे से चलाते रहना होगा ताकि दूध या फिर दलिया नीचे लगकर जल ना जाए। आप देख सकते हैं पाँच मिनट के बाद ही हमारा दूध काफ़ी कम होने लगा है, काफ़ी गाढ़ा होने लगा है, क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा करना है और अच्छे से पकाकर इसे कम कर देना है। अब इस स्टेज पर मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दही। मैंने यहाँ पर दो चम्मच दही का यूज़ किया है। दही से होगा क्या, जो हमारा दूध है वो एकदम दानेदार हो जाएगा और जैसा कि डोडा बर्फ़ी में होता ही है, दाने टाइप डोडा बर्फ़ी होती है, उस टाइप में हमारा दूध होने लगेगा। और अब मैं यहाँ पर उस घी का यूज़ कर रही हूँ। हमें इसे एक साथ नहीं डालना है, दो दो चम्मच करके हमें इसे धीरे धीरे यूज़ करना है। आप चाहें तो गैस की फ्लेम को हाई भी कर सकते हैं, बट इसे नीचे लगने से बचाना होगा आपको। और अब मैंने यहाँ पर दो चम्मच cocoa पाउडर लिया है और जो मैंने यहाँ पर दूध को बचाया था उस दूध का यूज़ करके मैं कोको पाउडर को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि हमें कभी भी कोको पाउडर को डायरेक्टली गर्म दूध में नहीं डालना चाहिए। और अब मैं इसमें तंदूरी कलर का यूज़ कर रही हूँ। इससे हमारी डोडा बर्फ़ी को का कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने चीनी ली है और चीनी को भी मैं धीरे धीरे करके इसमें डालूँगी। हमें सारी चीनी को एक साथ नहीं डालना है और इसे चलाते जाएंगे। अब मैं ये cocoa पाउडर का मिक्सचर भी इसमें डालकर अच्छे से चलाती जाऊंगी। और अब हमें इसे धीरे धीरे करके पकाना होगा। आप चाहें तो फ्लेम को हाई भी रख सकते हैं। और जो घी है उसे भी हम दो दो चम्मच करके डालते जाएंगे। आप अगर ज़्यादा घी का यूज़ करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा घी का भी यूज़ कर सकते हैं। डोडा बर्फ़ी को मीठा बनाने के लिए आप चीनी की जगह धागा मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपको उसे तोड़कर उसका धागा अलग करना होगा, या फिर आप इसमें गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं या शक्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। आप जो भी चाहें आप उस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, आप जो भी खाना पसंद करते हैं। मैंने धीरे धीरे करके सारी चीनी इसके अंदर डाल दी है। अब बस हमें इसे अच्छे से पकाना है, इसे थिक बनाना है। और जो हमारा घी बचा था वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। बस हमें इसे इतना थिक करना है कि ये जमने लायक हो जाए। इसे लगातार चलाते रहना होगा इसी तरीके से। आपको इसे बनाने के लिए मावा या फिर किसी भी एक्स्ट्रा चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा Desiccated Coconut ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट मार्केट जैसा लुक लाने के लिए हमें Desiccated Coconut का भी यूज़ करना पड़ेगा। थोड़ी मेहनत ज़रूर लगती है, बट डोडा बर्फ़ी बहुत अच्छी लगती है खाने में, इसलिए हमें थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी ही। अब मैं यहाँ पर बारीक कटे हुए काजू और बादाम डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हमारी डोडा बर्फ़ी बनकर तैयार है। अब बस मैं इसे दो मिनट और चलाने वाली हूँ, उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। इसे कुक करना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है। बस इसे दो मिनट और इसी तरीके से चलाना है जिससे ये कढ़ाई के नीचे लगकर जल ना जाए। अब ये काफ़ी हद तक थोड़ी ठंडी हो गई है, आप देख सकते हैं गाढ़ी भी हो गई है। अब मैं इसे एक ट्रे में निकाल लेती हूँ। ट्रे के अंदर मैंने पहले से बटर पेपर लगा के रखा था और थोड़ा ऑयल भी लगाया था। आप चाहें तो सिर्फ ऑयल भी लगा सकते हैं। और अब मैं इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ बारीक कटे हुए।
इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स होते हैं, इसलिए मैं भी इसके अंदर बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। आपने मार्केट में देखा होगा बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स होते हैं डोडा बर्फ़ी के अंदर। और ऊपर से थोड़ा पिस्ता भी डाल रही हूँ और अब इसे थोड़ा हल्के हाथों से दबाएंगे जिससे ड्राई फ्रूट्स बाहर ना निकल पाएँ। अब मैं इसे सेट करने के लिए ओवरनाइट रख दूँगी। आप देख सकते हैं हमारी डोडा बर्फ़ी सेट होकर तैयार है। इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आया है, बिल्कुल मार्केट जैसा। अब मैं इसे कट कर रही हूँ। ये बिल्कुल भी मार्केट से अलग नहीं लग रही है, बिल्कुल मार्केट जैसी ही लग रही है, आप देख सकते हैं। और घर पर जब आप इस तरीके से डोडा बर्फ़ी बनाकर खाएंगे तो आपको भी यही लगेगा कि ये मार्केट से ही आप लेकर आए हैं। कलर में और परफेक्ट साइज़ में और टेस्ट में इसका कोई जवाब नहीं है। आप भी इसी तरीके से घर पर आप डोडा बर्फ़ी बनाकर ट्राई कर सकते हैं। ना ही हमें चाशनी का झंझट करना पड़ा, ना ही हमें मावे का यूज़ करना पड़ा, और तब भी हमारी डोडा बर्फ़ी बनकर तैयार है, वो भी सिर्फ दूध और दलिए से। तो आप भी इसे घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। किसी भी फेस्टिवल पर या जब भी आपका मन करे आप इसे बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। मेरे चैनल पर और भी बहुत सारी बर्फ़ी की वीडियोस हैं, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आपको मेरी वीडियोस कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर बने रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।